Hello friends, नमस्ते and welcome to my vlog. कैसे हो आप लोग? I hope everyone is doing good. तो आज का व्लॉग में हम बहुत सारी चीज़ें करेंगे। सबसे पहले रेसिपी से शुरुआत करेंगे। तो आज एक बहुत ही टेस्टी, हेल्दी, यमी और घर में जो एक्स्ट्रा बनाना बच गए हो ना, तो उसका यूज़ हो जाने वाली एक बहुत अच्छी रेसिपी है। ऑलमोस्ट लास्ट बारह तेरह साल से मैं बना रही हूँ यही रेसिपी फॉलो करके। तो यहाँ पे मैंने ले लिए है बनाना। बनाना को मैश कर लेंगे। एक्चुअली डिटेल रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी अगर आप ट्राई करना चाहो तो। तो बनाना को मैश कर लिया है मैंने अच्छे से फॉर्क यूज़ करके। बहुत अच्छे से पके बनाना यूज़ करेंगे तो बहुत ईजीली हो जाएगा ये। उसके बाद इसमें जाएगा brown sugar. Brown sugar के बिना भी आप बनाना से ही सिर्फ यूज़ करना चाहो और बनाओ ना तो भी ब्रेड बहुत अच्छी बनेगी ये। फिर भी मैंने ब्राउन शुगर थोड़ा सा यूज़ कर लिया और साथ में गया है vanilla extract. अच्छे से मिक्स करके इस इसकी एक अच्छी सी पेस्ट बना लेंगे। और इस पूरी रेसिपी में हम ब्लेंडर का यूज़ नहीं करेंगे, इलेक्ट्रिक ब्लेंडर या कोई भी, तो ऐसा कुछ भी ना हो और हाथ से ही बनाने हो तो ये रेसिपी बहुत परफेक्ट है। और बनाना का स्वीटनेस से ही आप ये रेसिपी बनाएंगे तो भी बहुत अच्छी बनेगी और एक बहुत हेल्दी टेस्टी कुछ स्वीट खाने का मन करे ना तो ये परफेक्ट बेकिंग रेसिपी है ये। अब लेंगे हम आटा। तो यहाँ पे लिया है मैंने गेहूं का आटा टू थ्री फोर्थ कप और साथ में जाएगा मैदा। मैदा optional है, उसकी जगह पे आप व्हीट से ही बना सकते हो हंड्रेड परसेंट। और जाएगा baking powder और baking soda और थोड़ा सा इसमें जाएगा सॉल्ट। जब भी कोई स्वीट बनाओ तो हल्का सा पिंच सॉल्ट डालेंगे तो इतना फ्लेवर यमी हो जाएगा। और जाएगा इसमें सिनामन पाउडर। सिनामन पाउडर और बनाना का कॉम्बिनेशन लाइक बहुत अच्छा लगता है, तो हल्का सा मैंने सिनामन पाउडर भी डाल दिया है इसमें। और इस वेट इंग्रेडिएंट में डालेंगे हम ऑयल। में डालना भूल गई थी। ऑयल की जगह पे आप यहाँ पे घी भी यूज़ कर सकते हो मेल्ट करके, या बटर भी यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे मैंने ट्रे रेडी कर ली है सबसे पहले, और उसके बाद यहाँ पे वेट और ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे हम लोग। और यहाँ पे भी हमें ब्लेंडर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब सिंपल फॉर्क या स्पैचुला से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। बहुत ओवर मिक्स नहीं करना है, इसलिए ब्लेंडर नहीं यूज़ किया। ब्लेंडर से यूज़ करेंगे और ओवर मिक्स हो जाएगा तो डेंस हो जाएगी ये आ, केक और Banana bread जो भी बोलो आप। और एक हल्का सा मुझे लिक्विड लगा तो मैंने डाल दिया है यहाँ पे वन फोर्थ कप मैदा। सो टोटल थ्री फोर्थ कप मैदा और थ्री फोर्थ कप गेहूं का आटा हो गया। इसकी जगह पे आप हंड्रेड परसेंट गेहूं का आटा डाल के भी बना सकते हैं, तो अभी परफेक्ट लगेगी, पता भी नहीं चलेगा कि आपने सिर्फ गेहूं के आटे से बनाया है। तो आज मैंने सोचा थोड़ा सा मैदा भी यूज़ करूँ, थोड़ा सा अच्छा, थोड़ा टेक्सचर में डिफरेंस आता है बेसिक।
और मिक्स करने के बाद यहाँ पे जाएगा ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने सिर्फ वॉलनट डाला है, वॉलनट की जगह पे आप मिक्स ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। और यहाँ पे optional है ये चॉकलेट चंक्स, पर बच्चे लोगों को बहुत पसंद आएगा। और बनाना के साथ चॉकलेट का मिक्सचर कॉम्बिनेशन एक दूसरा बहुत परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। तो बच्चे लोगों को थोड़ा बाहर का लाया हो ऐसा फ्लेवर देने के लिए मैंने डाल दिया है थोड़ा सा चॉकलेट चंक्स। और ये रेडी है, अच्छे से मिक्स हो गया है और इसे ट्रे में डाल दिया है। ओवन ऑलरेडी तीन सौ पचास डिग्री पर प्री हीट कर लिया है मैंने ये रेसिपी स्टार्ट करने से पहले। तो ऊपर से भी थोड़ा सा चॉकलेट चंक डालूंगी तो बच्चे लोगों को बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि बहुत चॉकलेट डाला है यहाँ पे। और ये जाएगा ओवन के अंदर। अराउंड पच्चीस मिनट्स तक का टाइम लगता है, twenty five to thirty minutes depend करता है कई बार कई ओवन में। तो टूथपिक से हमेशा चेक कर लेना चाहिए जब भी आप केक बेक करो तो। और अराउंड पच्चीस मिनट्स हो गए हैं, अच्छी सी खुशबू आने लगी है, पूरे घर में खुशबू फैल जाएगी। जब भी आप Banana bread बनाओगे ना तो पूरे घर में लगेगा, सब लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोग Banana bread बना रहे हो। और यहाँ पे टूथपिक से इस तरह से चेक कर लेंगे और ये रेडी है। तो मैंने इसे निकाल लिया है ओवन से और हम इसे ठंडा होने देंगे पूरी तरह से, फिर कट करेंगे, उससे पहले कट नहीं करेंगे। बहुत अच्छी स्पॉन्जी सॉफ्ट बनी है। और हम लोग बाहर निकल गए थे वीर के साथ कुछ देखने के लिए वेजिटेबल्स। तो यहाँ पे स्पिनच के प्लांट्स पे सीड्स आना शुरू हो गए हैं ऑलरेडी। तो ये सीड्स मैं सब कलेक्ट करूँगी, तो इसे ही मैं यूज़ करूँगी नेक्स्ट ईयर के लिए। कोई भी नया सीड्स नहीं लाऊंगी मैं, इसे ही पिक करूँगी, मैच्योर हो जाएंगे तब। और यहाँ पे थोड़ी सी दूसरी साइड पे जो स्पिनच है ये अलग सीड से डाली थी, इससे थोड़ी सी डिफरेंट है, तो वो अभी भी मुझे अच्छे से स्पिनच के पत्ते मिल रहे हैं उससे। और आज किया था मैंने पूरा क्लीनिंग का काम। ये सुबह का ही क्लिप है। यहाँ पे मैंने सबसे पहले आ, सोचा कि आज लिविंग रूम और किचन जो नीचे का फ्लोर है उसको अच्छे से क्लीन कर दूँ। मॉपिंग और क्लीनिंग और सब कुछ डीप क्लीनिंग किया था आज मैंने। तो उसके लिए मेरा हेल्पर रोबोट मैंने स्टार्ट कर दिया। वो जि, जितना भी क्लीन कर सके वो उतना क्लीन करेगा और बाकी का जो कॉर्नर में से नीचे से जहाँ वो पहुँच नहीं पाता वो सब मैं क्लीन करूँगी। और बच्चे लोग यूज़ करते हैं स्क्रीन और सब कुछ, फिर जहाँ यूज़ किया वहाँ पे ही छोड़ के चले जाते हैं। वैसे मैं कई बार देखती हूँ ना, कई वीडियो की टैगलाइन होती है कि हाउस हेल्पर या मेड के बिना कैसे मैं पूरा घर का काम करते हैं हम लोग। तो मुझे होता है कि हम लोगों ने तो यहाँ पे मैंने लास्ट पंद्रह साल से कभी भी कोई हेल्पर का काम के हेल्पर के बिना ही सब कुछ काम किया है। एक हैबिट हो गई है। तो ऐसा नहीं है कि आप अपना काम खुद नहीं कर सकते हैं। आप अच्छे से मैनेज करेंगे ना तो बहुत अच्छे से हो जाता है घर का काम, हेल्पर की हेल्प लिए बिना ही। और यहाँ पे तो हेल्पर लेना मतलब रोज़ की हेल्पर लेना तो इम्पॉसिबल जैसा ही है। आप महीने दो महीने में एक बार बुला सकते हो, पर बाकी ये बाकी सब काम तो खुद से ही करना पड़ता है। और अच्छे से हैबिट हो गई है अभी तो।
तो इस तरह से डोर के पास जो भी कॉर्नर में वैसा हो कचरा निकाल दिया, वहाँ पे नहीं पहुँच पाचा पाता है रोबोट, तो रोबोट को मैंने हेल्प कर दी है इतनी ताकि डीप क्लीनिंग हो जाए। वैसे भी ये बाहर से बहुत सारा कचरा आता है, बाहर बहुत जाना होता है ना, समर आ गया है तो विंटर में तो इतना कुछ कचरा होता ही नहीं, बाहर इतना जाना होता ही नहीं है इसलिए। और यहाँ पे डाइनिंग एरिया भी मैंने अच्छे से पहले टेबल क्लीन कर लूँगी। टेबल पे मुझे अच्छा सा एक कवर चाहिए, तो बहुत प्लानिंग है इंडिया जाएंगे तो इंडिया जाने से इंडिया से ये चीज़ें लाएंगे वो चीज़ें लाएंगे। यहाँ पे मैंने सोचा है कि एक ट्रांसपेरेंट सा कवर लाऊंगी, साइज़ ले जाऊंगी यहाँ से मेज़र करके, ताकि मैं इसे इसी साइज़ का परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनवा सकूँ वहाँ पे। तो इंडिया जाने की प्लानिंग है खुशी में, वैसे भी आजकल तो वहाँ से ये लाएंगे वो लाएंगे, एक बड़ी सी लिस्ट बना के मुझे ले जाना पड़ेगा ताकि सभी चीज़ें मैं ला पाऊँ घर के लिए। और घर की ऐसी चीज़ें होती है ना जो कई कई चीज़ें ऐसी होती है कि ऐसा लगे कि बस इंडिया से ही लाएंगे तभी अच्छा आएगा या अपनी पसंद का आएगा। और यहाँ पे मैंने डाइनिंग एरिया में भी सब कुछ डाइनिंग टेबल को थोड़ा सा मूव करके भी मैंने नीचे से कचरा निकाल लिया। रोबोट वैसे तो वहाँ भी क्लीन करता है पर डाइनिंग टेबल का जो नीचे वाला पार्ट है ना वहाँ पे नहीं पहुँच पाता ये, तो मैंने उसे मोटा मोटा कचरा सब निकाल लिया और छोटा छोटा जो निकालना है कचरा वो निकाल लेगा वो रोबोट, घूम ही रहा है मेरे साथ साथ। तो यही है हेल्पर हमारा यहाँ पे। और रोबोट अभी भी क्लीन कर रहा है, तो मैंने सोचा मैं मॉप वाला कौन रेडी कर लूँ। तो मॉपिंग के लिए मैं यहाँ पे ये लिक्विड यूज़ करती हूँ। पूरा फ्लोर वुडन फ्लोर है तो सीधा पानी यूज़ नहीं कर सकते, पानी सीधा यूज़ करेंगे ना तो पूरा फ्लोर ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा ये लिक्विड यूज़ करना पड़ेगा। तो ये मैंने लिक्विड निकाल लिया है और इस तरह से बड़ा सा कैन ला के रख देते हैं, तो उसमें से आप यूज़ करते रहते हैं। जब भी सेल में आता है कॉस्को में तभी मैं रख लाती हूँ। और यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड फार्मूला है, तो मैंने एक पार्ट लिया है लिक्विड और डालूंगी टू पार्ट्स पानी का। इस तरह से मेरा एक मॉपिंग के लिए रेडी हो जाएगा। सीधा पानी से करेंगे तो पूरा फ्लोर ख़राब हो जाता है, तो सोच समझ के करना पड़ता है फ्लोर किस टाइप का हो। अगर आपके पास टाइल्स या पत्थर का हो फ्लोर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होता। तो रोबोट यहाँ पे अपना काम कर रहा है, मैं अपना कर रही हूँ। और मैंने स्टार्ट कर दिया है मॉप करना। पूरे घर का करना है मुझे, तो रोबोट का काम फिनिश हो गया, अब मुझे करना है मॉपिंग। तो मैंने उसे भेज दिया है उसको एनर्जी के लिए, चार्जिंग के लिए। तो ये चार्ज होता रहेगा, जब भी स्टार्ट करेंगे तो एनर्जी से फुल रहेगा ये। उसने भी ऑलमोस्ट वन आवर जितना पूरा घर में घूम फिर फिर के सभी जगह से कचरा कलेक्ट किया। और यहाँ पे मेरा हो गया है स्टार्ट मॉपिंग करना। पूरे घर में मॉप करना है आज, तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो जाता है। पूरे घर में एक साथ मॉपिंग करो, क्लीनिंग करो, डीप क्लीनिंग करो ना, तो बाकी कैबिनेट्स और सब कुछ साथ में क्लीन करना तो बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट हो जाता है। वो तो साथ में नहीं करना ही बेटर रहता है। तो फ्लोर का पूरा डीप क्लीनिंग का काम मैं करती हूँ उस दिन, दूसरा कुछ क्लीनिंग का काम नहीं करती हूँ।
तो मैंने पूरा यहाँ पे किचन वाला एरिया में कॉर्नर ये सब कुछ बैठ के और मॉप से और सब कुछ क्लीन कर लिया, एकदम चकचकित कर दिया था फ्लोर मैंने आज। और ये डाइनिंग एरिया में भी पूरा नीचे घूम घूम के पूरा ये भी कर लूँगी। तो पूरे घर तक का ये मॉपिंग और क्लीनिंग ये करते करते मुझे लगा almost one and half hour with robots help. तो थोड़ी सी हेल्प मिल गई रोबोट की, मेन मेन पार्ट्स में से उसने भी निकाल लिया। तो इंडिया में गई थी ना लास्ट टाइम, तो बोलते थे लोग कि मुझे पूछते थे क्या करती हो तुम, पूरे दिन कुछ काम करना नहीं होता, जैसे यहाँ पे कुछ काम करना होता ही नहीं, वैसे यहाँ पे ज़्यादा काम करना होता है, मेड या कोई हेल्पर, हाउस हेल्पर की हेल्प के बिना ही सब कुछ करना होता है। तो इंडिया से ज़्यादा ही काम रहता है, सब कुछ अपने आप करना होता है। खैर किसी को समझाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है ना। और आज वेदांत और मैं ही दोनों ही घर पे है। वेदांत की चल रही है एग्ज़ाम, तो इसे रोज़ नहीं जाना होता है स्कूल, तो मैं इसे पूछने आई थी उसे क्या खाना है। और यहाँ पे इंडिया जाने की प्रिपरेशन चालू है, तो शॉपिंग करके लाओ और बैग डालो इस रूम में। इस रूम में अभी कोई यूज़ नहीं कर रहा, तो मैंने सब कुछ यहाँ पे ऐसे ही डाल दिया है। अब एक दो दिन में थोड़ी सी प्रिपरेशन शुरू करेंगे पैकिंग करने की। और यहाँ पे मैंने कैप्स निकाल ली है। समर आ गया है तो सब लोगों को चाहिए, तो बहुत ज़्यादा है तो उसको मैं अच्छे से हैंग कर दूँगी ताकि बाहर जाते समय अपनी पसंद की लेके चले जाएँ। नीचे ले जाऊँगी मैं इसे। और कलर के हिसाब से पहनते हैं घर में सबको लोग, तो सबको चाहिए अलग-अलग। और हमारे घर में Banana bread बहुत ही सब लोगों को बहुत पसंद है, तो ठंडा होते ही सबने खाना शुरू कर दिया। तो मैंने सोचा एक क्लिप डाल दूँ यहाँ पे। और ये देखिए बहुत ही अच्छी बनी थी, एकदम परफेक्ट फ्लेवरफुल बनी थी और हेल्दी वाली भी। स्वीट खाने का मन करे तो इस तरह से बना के रखना चाहिए। हम लोग बहुत फ्रिक्वेंटली बनाते हैं Banana bread वैसे। और ये देखिए परफेक्ट का कलर भी आया है, क्रंच भी आया है, एक टेक्सचर भी परफेक्ट आया है। Do try this recipe. तो आज डिनर एकदम सिंपल बना था, तो सब करने के बाद मैं और वीर आ गए बाहर। इनके डैडी का चल रहा है कोई मीटिंग, तो कॉल में बिजी है। और हम लोग ये स्टिक लेके कुछ करने वाले हैं, अभी क्या करेंगे वो दिखाती हूँ आगे। और ये बहुत ही एक्साइटेड है ये करने के लिए। तो यहाँ पे स्ट्रॉबेरी प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, स्ट्रॉबेरी भी थोड़ी थोड़ी आनी शुरू हो गई है। तो हम इस तरह से चेक करेंगे स्ट्रॉबेरीज़ के। स्ट्रॉबेरीज़ को इस तरह से चेक करने का रीज़न है कि वहाँ पे बग्स या कुछ स्नेक्स या कुछ ऐसा होना तो बहुत डर लगता है। तो बुश भी है वहाँ पे, तो ये हाथ से कभी भी नहीं चेक करते हम लोग। इस तरह से स्टिक्स लेके वहाँ से कुछ वहाँ पे बैठ बैठ के बैठ रहा और हमने हाथ डाला और कुछ हाथ में लग गया, तो देख के करना पड़ता है ना gardening भी।
Hey.
और वीर को दिखानी है अपनी टैलेंट कोई।
Okay. Do it again. Very nice.
Okay, I'm gonna do the other side.
कहीं मूवी में देखा था इसने इस तरह से स्टिक्स को करते हैं ना वो, तो वो दिखा रहा था।
केयरफुल વાગી નહીં પડે।
तो वैसे हमारी एक्टिविटी ऐसी चालू ही रहती है बाहर। और हम लोगों ने इस तरह से स्टिक्स से देखा। और ये देखिए स्ट्रॉबेरी आनी शुरू हो गई है, पर बग्स ने अपना काम शुरू कर दिया है। जो भी अंदर की तरफ हो वो सब चली जाएगी। वैसे हमारे हिस्से का हम खाएंगे और बग्स के हिस्से का जो भी हो वो वो खाएंगे। बहुत सारी स्ट्रॉबेरीज आती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, उनको भी खाना मिलना चाहिए ना। इसी तरह से तो नेचर का साइकिल चलता रहता है। हम लोग पूरा हंड्रेड परसेंट खा जाएंगे तो वो लोग कैसे सर्वाइव करेंगे, तो उनके हिस्से का वो खाएंगे, हमारे हिस्से का हम लोग खा जाएंगे। और यहाँ पे ब्लैकबेरी है का प्लांट है ये, और अच्छे से फ्लावर आना शुरू हो गए हैं। पूरी सीज़न ब्लैकबेरीज आती रहेंगी और ब्लैकबेरीज बहुत टेस्टी लगती है। और ये तो घर की एकदम ऑर्गेनिक है तो बहुत यम्मी लगती है। और ये एक ही धनिया का प्लांट है, बहुत बड़ा हो गया है यहाँ पे। और मेरा गार्डन अभी अच्छा खासा हरा भरा है। और बाहर आए तो कुछ काम भी होगा, तो मैंने यहाँ पे वीड्स निकालना शुरू कर दिया है। बहुत बड़ा अच्छा सा बैकयार्ड हो, अच्छा सा एरिया हो, पर उसके साथ प्रोज और कॉन्स भी बहुत सारे होते हैं। तो बहुत एरिया हो तो क्लीनिंग का और कुछ ऐसा काम भी करना पड़ता रहता है। और यहाँ पे सीड्स आ जाए इस वीड्स पे, उससे पहले मैं इसे निकाल लूँगी, तो थोड़ा बहुत ये काम भी हो जाएगा और हो जाएगी मेरी एक्सरसाइज भी। तो gardening का काम टू इन वन है, आपका एक्सरसाइज भी अच्छे से हो जाएगा और एक स्ट्रेस फ्री और घर के लिए कुछ प्रोडक्टिव काम भी हो जाता है, कुछ घर के लिए खाने के लिए भी हो जाता है। एनीवेज, आज का व्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope आप लोगों को व्लॉग पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।